Indian गेम्स ये टर्म सुनने के बाद तो भाई सबके दिमाग में या तो फौजी आता है या तो फिर लगता है कि पक्का कोई ना कोई बहुत बकवास गेम होने वाला है। और जब भाई उसमें ही बैटल रॉयल गेम बोले लोग कि भाई बैटल रॉयल गेम आ रहा है इंडियन, तो तो भाई लोग का रिएक्शन कुछ ऐसा होता है ना जो तुम सोच ही लो। क्योंकि इंडिया मतलब लोग सोचते हैं कि इंडियन गेम्स मतलब FloP होने वाले हैं और बहुत बकवास बहुत बकवास ग्राफिक के साथ। तो और वैसे ही लोगों की गलत फहमी को दूर करने के लिए इंडस UGW और मुंबई गली जैसे गेम बन रहे हैं इंडिया में। तो भाई वो अलग टॉपिक है, उस पर हम लोग कभी और बात करेंगे। तो इस वीडियो में हमें मेन बात करना है UGW game के बारे में, ये आज की वीडियो की टॉपिक है। तो ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट ना होते हुए उस टॉपिक से इस वीडियो को हम लोग कंटिन्यू करते हैं और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आप लोग को एंटरटेन करता रहूँ उस पूरे वीडियो में और भाई आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। और तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, सबसे पहले तो टॉपिक आता है कि भाई UGW का रिलीज़ डेट क्या है। सबको सिर्फ यही क्वेश्चन पूछना है। अभी सबसे हाइप में जो क्वेश्चन चल रहा है UGW के बारे में, तो वो टॉपिक भाई यही है कि UGW कब रिलीज़ होगा। और भाई ज़्यादा टीज़र वीज़र से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, प्लेलिस्ट मतलब प्ले टेस्ट से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन सबको अभी UGW का रिलीज़ डेट ही जानना है। और भाई करोड़ों मतलब हज़ारों यूट्यूबर्स, करोड़ों थोड़ा ज़्यादा हो गया है, मतलब हज़ारों यूट्यूबर्स इस बात पे व्यूज़ छापे जा रहे हैं, क्लिक बेट कर रहे हैं अपने थंबनेल में और इससे आपका व्यूज़ छापे जा रहे हैं। मैंने भी लिखा है इस पर कि रिलीज़ डेट क्या होगा, मैंने थंबनेल में लिख दिया है, पर भाई मैं इसमें एग्जैक्ट नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि कंपनी ने कोई एग्जैक्ट नहीं बताया भाई। और जो आप दूसरे वीडियो देखते हो उसमें भी आपको गेस करके बता देते हैं या तो कुछ बताते ही नहीं है, पर मैं एकदम एक्यूरेट बताने की कोशिश करूँगा आपको कि भाई इतना से इतना टाइम के बीच में आ जाएगा, ठीक है। तो भाई देखो यार, जहाँ तक मैंने इसके बारे में सब कुछ सोचा है कि प्ले टेस्ट करेंगे और जिस हिसाब से ये मतलब लोकेशन रिवील कर रहे हैं उस हिसाब से भाई आपको थोड़ा सा हो सकता है निराशा हो इस बात से, पर भाई जहाँ तक मुझे लगता है ये अक्टूबर टू नवंबर में ये गेम आएगा। अब आपको लगेगा भाई ये तो कुछ ज़्यादा ही लंबा तूने बोल दिया क्योंकि अभी जनवरी चल रही है और ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू से ये गेम बोल रहा है आएगा आएगा। तो भाई आप खुद सोचो यार कि ये गेम अभी मतलब सिर्फ लोकेशन रिवील कर रहा है, गन रिवील कर रहा है, गाड़ियाँ रिवील कर रहा है, बस यही रिवील कर रहा है और प्लेसेस रिवील कर रहा है। पर इंडस को देखो भाई, इंडस भाई प्ले टेस्ट करवा रहा है, तो भाई अभी इसको भी मतलब प्ले टेस्ट करवाने में अभी दिखा रहा है कि प्ले टेस्ट होगा, लेकिन भाई उसमें भी बहुत टाइम लगेगा भाई। अभी गेम थोड़ी मतलब पूरी तरह से मतलब कंप्लीट हुआ नहीं है, प्ले टेस्ट भी अभी तक नहीं चल रहा है। तो भाई आप कैसे मतलब सोच सकते हो कि भाई ये आपका मार्च अप्रैल में गेम आ जाएगा या फिर फरवरी तक गेम आ जाएगा? ऐसा नहीं होगा भाई। और जितना यूट्यूबर आपको बोल रहा है ना कि भाई ये है वो है, इतने तारीख को आ रहा है इतने तारीख को, भाई कुछ नहीं बोल रहे हैं, सिर्फ फेंक रहे हैं। आप जितने भी लोग हो या जिन उस पर ट्रस्ट कर रहे हो वो सिर्फ आप उसके सब्सक्राइबर्स के नंबर पर ट्रस्ट कर रहे हो और उस वीडियो के व्यूज़ के ऊपर ट्रस्ट कर रहे हो कि भाई ये वन के गया टू के गया। मेरी वीडियोज़ पे व्यूज़ नहीं आते, मुझे पता है क्योंकि नया चैनल है, तो इस बात पे आप मेरे भरोसा नहीं करोगे, तो वो अलग टॉपिक हो गया, ठीक है। तो भाई मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि मैं क्यों बोल रहा हूँ कि इतना टाइम में आएगा, अक्टूबर तो नवंबर में क्यों आएगा, मैंने बताने की कोशिश की क्योंकि भाई उसको कम्युनिटी प्ले टेस्ट भी तो करना पड़ेगा, फीडबैक चाहिए ना किसी गेम को खेलने के बाद कि भाई हाँ यार ये चीज़ सही करना है, वो चीज़ सही करना है, ऐसे करना है वैसे करना है। और ये फीडबैक या तो उनको कम्युनिटी प्ले टेस्ट से आने वाला है या फिर उनको है ना क्या करना है, बीटा लॉन्च करना पड़ेगा इसका, इसी वजह से उनको फीडबैक मिलेगा। अब फीडबैक क्यों किसी गेम में ज़रूरत ज़रूरी है ये आपको पता होगा, और नहीं पता तो मैं बता रहा हूँ, आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हो अगर आपको पता होगा तो। देखो यार, किसी भी गेम में कोई ग्लिचेस हैं तो भाई वो कैसे दूर होंगे बताओ, तो उसके लिए बीटा वगैरह होता है, प्ले टेस्ट होता है कि भाई फायरिंग में कोई ग्लिच है तो वो पता तो चले ना कंपनी को, कंपनी डायरेक्ट गेम बना के छोड़ दे महिम स्टूडियोज़, तो भाई ऐसे थोड़ी हो जाएगा, उसमें बताना पड़ेगा ना कि क्या क्या ग्लिचेस हैं क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, कैसे कैसे मतलब क्या ग्लिच हो रहा है, क्या गलत हो रहा है, क्या लैग कर रहा है, क्या हो रहा है, क्या क्या मतलब चीज़ें हो रही हैं, आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो भाई चलो अब नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। ये तो हो गई अपनी रिलीज़ डेट की बात। और मैं भाई क्लियर कर देना चाहता हूँ कि भाई अक्टूबर नवंबर से पहले गेम नहीं आने वाला है। और जितने भी लोग बोल रहे हैं ना कि यार आ जाएगा आ जाएगा, तो उन पर भरोसा मत करो और उनसे पूछो कि भाई तेरे को पता कहाँ से चला। और मेरी टॉपिक जो है मैंने बोला उनके सामने रखो कि भाई अभी तो प्ले टेस्ट भी नहीं हुआ, कम्युनिटी टेस्ट भी नहीं हुआ, बीटा लॉन्च भी नहीं किया इन्होंने, कुछ नहीं किया, सिर्फ अभी रिवील कर रहे हैं, लोकेशन रिवील कर रहे हैं, हॉटस्पॉट रिवील कर रहे हैं। तो भाई इससे कोई नहीं होता। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक आएगा ये तो पता है, इस साल तो आ ही जाएगा, पर कब आएगा बहुत लोग बोल रहे हैं मार्च अप्रैल में आ जाएगा। तो भाई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, आप खुद से सोच लो, आप मतलब उतना समझ सकते हो, मुझे पता है। चलो उस बात को हम लोग साइड में रखते हैं, अब हम लोग दूसरी चीज़ों के बारे में बात करते हैं इस गेम के अंदर कि क्या भाई वो हिट हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, या फिर क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं। और जो इंडस या जो इसका सब सबसे ज़्यादा बड़ा ओपोनेंट जो INDUS GAME है, ये सबसे बड़ा ओपोनेंट होने वाला है इस UGW का, क्योंकि वो भी इंडिया में बन रहा है और ये भी इंडिया में बन रहा है। अब आप लोग बोलोगे free fire पबजी कहाँ गया, भूल गया क्या उसको? तो भाई ऐसा कुछ नहीं है, free fire का पत्ता कटने वाला है इंडिया से और पबजी का पहले ही कट चुका है, आप लोग अच्छे से पता होगा, क्योंकि बी जी एम आई तो बैन हो गया और पहले पबजी बैन हुआ, फिर बी जी एम आई बैन हो गया। अब लोग बोल, अब बी जी एम आई वाले सब बोल रहे थे कि दोबारा आएगा दोबारा आएगा गेम, कब आया भाई, कहाँ आया, नहीं आया। अब जिनको खेलना है वो या तो ये खेलेंगे, क्या कहते हैं, पबजी न्यू स्टेट खेलेंगे, और पबजी न्यू स्टेट मतलब फ़ोन में चल नहीं रहा है नॉर्मली, इतना बड़ा गेम है, तो इसका तो पहले से पत्ता कट गया। पबजी वाले प्लेयर्स को भी देखना, वो लोग अभी कुछ नहीं कर पा रहे होंगे, यही तो वही बी जी एम आई चला रहे होंगे बिना किसी अपडेट के, बिना किसी चीज़ों के। आपको तो पता ही होगा, अगर आप बी जी एम आई खेलते हो तो आपको कितना ही होगा, कितना प्रॉब्लम हो रहा है। और free fire वालों को भाई आप अच्छे से समझ रहे हो, भाई वो गेम छोड़ने पर लगे हुए हैं। मेरे को बहुत लोग बोल रहे हैं कि भाई तू मेरा I D cell करवा दे, I D cell करवा दे, भाई ये भी बात हो रही है मेरे सामने, ठीक है। तो वो अलग बात है। तो देखो आपको पता चल गया ना कि free fire का पत्ता कटने वाला है, पबजी का कट चुका है, और अब आया इंडस का बात। तो ये नेवर बैन होने वाला गेम है इंडिया में, ये कभी बैन ही नहीं होगा इंडिया में। इंडिया में वो अलग बात है कि हो सकता है एक लॉन्ग टर्म बाद, पाँच छः साल बाद इसका मतलब लोग खेलना छोड़ दें, और ये अलग बात है। तो इंडस इसका सबसे ज़्यादा टफ ओपोनेंट होने वाला है UGW का। और अगर मैं मेरे हिसाब से सोचूं ना तो भाई अगर दोनों गेम देखो यार, एक जंगल में दो शेर नहीं रहते, ये कहावत है सिर्फ, लेकिन रहते दोनों हैं, <laughs> चार चार शेर, पूरा खानदान रहता है शेर का, तो उससे क्या। तो भाई जैसे कि अगर आपको मानना ना कि अगर दोनों एक साथ चल गए तो किस तरह से रहेगा, तो भाई मान लो कि इंडस आपका जाएगा पबजी बनेगा, और जो आपका ये है UGW ये आपका free fire बनेगा, इसी टाइप से कुछ रहेगा, ठीक है। अब आप समझने वाले समझ गए होंगे कि मैंने ऐसा क्यों बोला, इंडस को पबजी और UGW को free fire क्यों बोला, क्योंकि आप समझने वाले समझ चुके हैं, ठीक है। और उन चीज़ों को भी छोड़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यार अभी देखो यार, ये तो अभी हॉटस्पॉट रिवील कर रहा है कि हॉस्पिटल आएगा, हॉस्पिटल है हॉटस्पॉट, जो मेन फाइटिंग एरिया जोन होने वाला है, जैसे कि पबजी का पोचिंकी है और free fire का आप समझ लो क्या कहते हैं क्लॉक टावर, पीक, यही सब जगह आप समझ रहे हो ना। जो मतलब मैं आपको जो गेम आप खेलते हो उस लैंग्वेज में आपको समझाने की पूरी भाई गन्स तो रिवील हो चुकी हैं, जैसे कि आपको पता होगा ग्रेनेड होने वाला है, और भाई वो स्टर्लिंग होने वाला है, गन ए के होने वाला है, UGW होने वाला, सॉरी you जी आई होने वाला है, UGW game का नाम है, कट्टा होने वाला है, वही देसी कट्टा, और वो तो रॉकी भाई का हथौड़ा तो होगा ही, उसका तो कोई शक ही नहीं है, गेम का लोगो ही वही है। तो भाई आप समझ चुके होगे मेरे हिसाब से कि हाँ भाई गेम कब आ रहा है। हम लोग बात करते हैं गेम हिट हो पाएगा कि नहीं। देखो यार ज़्यादातर चांसेस है कि भाई देखो इंडस और UGW में कोई एक ही हिट होगा, ज़्यादा एक ही जाएगा, ठीक है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है ना कि आप दोनों एक साथ चल जाते हैं। कि भाई ऐसा बहुत बार देखा गया है, आप पबजी और free fire का ही केस ले लो, दोनों एक साथ चल रहे थे, ठीक है। पबजी ज़्यादातर लोग तो यही बोलते हैं कि पबजी बड़े खेल रहे थे और free fire जो मतलब छोटे छोटे उनके भाई थे वो खेल रहे थे। अब इसका रीज़न भी आपको पता ही होगा क्योंकि आप समझदार हो, मुझे पता है, तो इसका भी कोई बड़ी बात नहीं है। पर ऐसा भी नहीं है भाई कि एकदम मतलब free fire छोटे ही लोग खेलते हैं, ऐसा एकदम कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। तो अलग बात है, उसके ऊपर कभी बाद में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो हम लोग अभी प्रेजेंट में UGW और इंडस का बात करने वाले हैं। रिलीज़ डेट का तो हम लोग अलग कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया है, ठीक है, कि रिलीज़ डेट कब कब से कब तक के बीच में होगा, और मैंने आपको बस ये बताया है कि क्यों होगा और क्या होगा, मैंने रीज़न दिया है। हम लोग इसकी क्या कहते हैं हिट और FloP के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि यही दोनों मेन मतलब मेन टॉपिक है फिलहाल कि भाई चलेगा या नहीं, क्योंकि इंडस भी भाई बहुत टफ कंपटीशन दे रहा है। क्योंकि देखो यार आप खुद समझो, इंडस प्ले टेस्ट करवा रहा है अभी, कम्युनिटी प्ले टेस्ट टू हो रहा है उसका अभी, और कितने सारे gameplay निकल गए हैं, क्या क्या निकल गए हैं। और भाई अगर UGW को बाजी मारना है ना, आगे जल्दी निकलना है ना भाई, तो उसको जल्दी करना पड़ेगा ये सब चीज़, ठीक है। वो अलग बात है कि देखो यार इंडस ज़्यादा उतना नहीं पॉपुलर है UGW जितना। अब इसका रीज़न क्या है, अब मैं आपको बताता हूँ। UGW ज़्यादा पॉपुलर है इंडस से, इसका रीज़न है क्योंकि भाई वो प्ले स्टोर पर प्री प्री रजिस्टर करने के लिए है, समझे, प्री रजिस्टर करने के लिए वो है। थोड़ा सा टंग स्लिप हो रहा था इसलिए नहीं बोल पा रहा था सही से, ठीक है ना, तो वो मतलब कुछ और मत समझने लगना। तो भाई वो प्री रजिस्टर करने के लिए अभी अवेलेबल है, लेकिन वही देख लो इंडस का बात, तो इंडस अभी प्री रजिस्टर के लिए नहीं आया है। वो डायरेक्टली जब गेम आएंगे, जब गेम आएगा तो उससे थोड़ा टाइम पहले ही प्री रजिस्टर के लिए आएगा। ऐसे प्री रजिस्टर के लिए छोड़ नहीं देंगे कि भाई प्री रजिस्टर के लिए आज लगा दिया और छोड़ दिया। तो भाई ये एक UGW फॉल्ट कर रहा है कि भाई वो प्री रजिस्टर के लिए तो दिखा दिया, पर उसको अभी गेम मतलब कुछ थोड़ा भी कुछ भी नॉलेज, हल्का सा भी gameplay भाई नहीं मिला है। और इंडस के बारे में जानना चाहते हो तो भाई मेरा मैंने एक पहले से वीडियो बना रखी है उस पर, ठीक है, तो वो एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगी, ठीक है, आउटले या एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगी, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, या फिर मेरे चैनल पर भी जाके देख लेना, उसके बारे में मैंने पूरे डिटेल में वीडियो बनाई है। और भाई किसी भी गेम को मैं हेट नहीं करता, ठीक है, चाहे वो free fire हो, पबजी हो, कोई भी गेम हो, कभी मैं हेट नहीं करता, UGW हो या फिर कोई भी हो। मैं हर वीडियो में बताना मेरा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि मेरा वॉइस ही हार्श है भाई, मैं जो भी बोलता हूँ लगता है कि भाई ये डांट ही रहा है, ऐसा है, ठीक है। और मैं मैं मानता हूँ कि थोड़ा राउड वॉइस में मैं सब बोल रहा था और मैं गलतियाँ ही निकाल रहा था, क्योंकि देखो यार कोई भी कोई भी इंसान हो या कोई भी चीज़ हो अपनी गलतियों से ही सीखता है, और गलती अगर ना करे ना भाई तो कोई नहीं सीख पाएगा, ठीक है। तो मैं वही बताना चाहता हूँ कि इस गेम ने क्या क्या गलतियाँ की है या फिर क्या क्या चीज़ें हुई हैं जिस वजह से ये FloP हो सकता है, मैंने यही बताने की कोशिश किया। तो आपने समझ गया होगा कि इसका सबसे बड़ा राइवल कौन सा गेम है, और यही कि भाई ये गेम हिट होगा या FloP होगा, ये मैंने पूरी वीडियो में बस यही कर समझाने की कोशिश की है, रिलीज़ डेट और इसी बारे में, क्योंकि भाई दो चीज़ अभी सबसे ज़्यादा मेन है। वो तो बात की बात है कि gameplay क्या है, लोकेशन क्या है, ये तो आपको फालतू यूट्यूबर सब समझाते रहते हैं ये सब चीज़। अभी से ही मैंने देख लिया है, बहुत सारी यूट्यूबर अभी से ही तैयारी करके रखी है, UGW gamer नाम रख दिए। तो भाई ये मुझे अच्छा लगा कि भाई कोई तो आ रहा है Indian गेम्स को सपोर्ट करने, तो वो अलग बात है। तो भाई हो सके तो फ्यूचर में हम लोग भी यही कंटेंट डालेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, अब तक के लिए। और भाई चलो हो सके तो चैनल को सपोर्ट करना। चलो बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।